बिसम्हाइब वाहिम असलाम लेक्वी सुट्स तूट्स आज की सेलेक्शिन में हम क्यों के यह जो गेस्टिन इसको सॉब करेंगे तो ग्वेस्टिन हमने यहां से देखते हैं यह क्वेस्टिन है क्या देज़ टू डिजिट का एक नंबर है अगर उसके डिजट को समगिया जाए ऐन 21 ताइम डिफरस ओफिट्स डिजट में अगर हम 21 ताइम उसका डिफरस लेन नंबर का तो फिर नंबर मनता है नंबर के आए ची एक्स एंड य तो हमने यहां पर स्टेट्मेंट को कलर कोड से हमने इसको जो है सेपरेट किया है फिर्स स्टेट्मेंट पर जाए तो क्या लिखा है इस सेमन टाइम दिफरस ओफिट्स डिजट्स तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं फिर अगर एक्स और य को प्लस करें और सेमन से मल्टिप्लाई करें तो हमारे पास यह नंबर बनेगा इसी तरह अगर हम सेकंड स्टेट तो हम इसको मजीत solve करते हैं, लेकि मैंने 7 को x से multiply किया 7x और हम यहां पर y से multiply करेंगे, 7y हो जाएगा, इसी तरह 21x, 21y हो जाएगा, इसको हम rearrange करेंगे, तो हमारे पास 7x minus xy equal to minus 7y के, और 21x equal to xy plus 21y के होगा, जो के correct option हमारे पास जो है, वो c है, तो हमने क्या करना होता है, हम हमने उन statement से equation लेनी होती है पहले, उसके बाद हमने इस equation को solve करके, थोड़ा सा simplify करके, rearrange करना होता है, और rearrange करने से हमारे पास जो correct option होता है, हमें उसका पता कर जाता है, और वो हमारा correct option हमें slack कर लेते हैं, तो इस method को अगर आप follow करें, तो इस तरह के equation को आप easily paper में attempt कर सकते ह मैं अमीद करता हूँ कि यह video आपके लिए helpful नहीं होगी, ऐसी मजीद दिशी आप बेट रहने के लिए अभी हमाई YouTube के आपके subscribe कर ले, अगर आप QM से related जो भी paper point of view से important questions हैं, वो सबके सब question की videos लेना चाते हैं, study material लेना चाते हैं, तो अभी हमारे वार्ट सब के अंबर में सब्सक्राइब करें, थैक्स वर वाचिं इस वीडियो